डियर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यू आर वाचिंग सी एनर आई डियर फ्रेंट्स आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूं इस चैनल की सुरुवात एक चुल में केमेस्ट्री डाउट सॉल्विंग से सुरू हुई थी इस्टुडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था authentic answer नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ minimum time में maximum study करनी थी तो एक ए concept लेके authentic knowledge देनी है और minimum time में maximum study करानी है इस concept के साथ इस channel के शुरुआत हुई थी बाद में student की demand आने लगी कि sir ये video वो video तो फिर different domain के और different subject के कई सारे video को इसमें upload किया गया जो की class 5th से start है आप इसको playlist में जाकर देख सकते हैं तमाम video हिंदी medium के हों चाहिए वो English medium के हों और किसी भी label के हों लगबख सारे label के video आपको इस channel पर मिल जाएंगे अभी तक लगबख 1800 प्लस यानि 1800 प्लस वीडियो जो है वो इस channel पर अपलोड किये जा चुके हुए है जो की different domain के है आप एक बाप playlist सर्च करेंगे I hope कि आपके काम के वीडियो यहां पर मिल जाएंगे आपका प्यार लगातार मुझे मिल ला है और यह आगे भी मिलते रहना चाहिए क्योंकि यह motivation के लिए बहुत जादा जूरी है बट अभी के data के साब से आज के data के साब से अगर मैं देखू तो लगबख 75% viewers जो है वो इस channel के non subscriber है जिन्होंने subscribe नहीं किया है कि 25% viewers ने ही subscribe किया हुआ इस channel को तो भाई subscribe करना बहुत जूरी है और अगर आपका कोई भी comments है कोई समिच suggestion है तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा जूरी है तो प्लीज इसको करते रहिए subscribe करते रहिए like करते रहिए share करते रहिए comments करते रहिए आप भी motivated रहिए और मुझे भी motivated करते रहिए वाई यही आसा के साथ आपने आपको यहां पर इन्हों नहीं कहा कि hydrogen atom की energy को दे दिया है और यह value आपको दी है en equal to minus 2.18 into 10 to power minus 18 by n square और joule per atom ठीक है ना कभी कभी atom नहीं लिखा हुआ मिलता है तो देखे उपर लिखा हुआ है hydrogen atom यानि की per atom की ही बात कर रहा है atoms नहीं लिखा है इसके बात कर रहा है कि calculate the energy required to remove the electron from n equal to 2 orbit ठीक है ना electron को आपने n equal to 2 orbit से remove कर दिया और वो भी completely remove कर दिया बात संग्या है ना remove यहां पर remove completely है remove completely है ठीक है ना यानि completely remove कर दिया इसका मतब electron यहां पर था और इसको आपने infinite से बाहर भेज दिया यह सबनाव n1 की value 2 है और n2 की value जो है वो कितने infinity है ठीक है उसके बात कर रहा है कि what is the longest wavelength of the light in centimeter that can be used to cause this transition और इस transition के लिए जो है जो wavelength है वो आपको यहां पर calculate करनी है बात संग्या है ना तो रहिए यहां से यहां पर electron जो है e n2 minus e n1 तो यहां पर हो जाएगा e infinity और minus हो जाएगा क्या e n2 हो जाएगा क्योंकि यहां पर n1 की value कितने 2 है ठीक है ना इसका मतलब हो जाएगा कि minus e n2 हो जाएगा क्योंकि यह value तो 0 हो जाएगी ठीक है तो अब इसका मतलब क्या हुआ minus यहां पर यह value दीगी है minus 2.18 into 10 to power minus 18 और by n को हम n2 कर देते हैं n2 square हो जाएगा ठीक है ना और यह joule per atom हो जाएगा सही है ना अब minus into minus यह निए कि प्लस हो जाएगा तो यह जाएगा 2.18 into 10 to power minus 18 by हो जाएगा क्या n2 square joule per atom यह जाएगा 2.18 into 10 to power minus 18 by 2 square इसके बाद हो जाएगा 2.18 into 10 to power minus 18 by हो जाएगा 4 अब यहां से 4 से आप इसको डिवाइट करेंगे तो value आएगे 5.45 5.45 into 10 to power minus 19 joule per atom तो यहां पर आप इसको solve करके लाएगे तो value 5.45 into 10 to power minus 19 joule per atom आएगा आप करेंगे what is the longest wavelength of the light in centimeter that can be used to cause this transition तो देखें यह थोड़ा सा यहां पर shortest होना चाहिए था longest की जगहे पर आपको याद आ रहा है कि equal to जो होता है वो scy lambda होता है यानि अगर energy की value बढ़ेगी तो lambda की value क्या होगी घट जाएगी और यहां से यहां transition जोगा वो maximum हो जाएगा यहां पर maximum energy use होगी तो इसका मतलब है कि lambda कैसी होगी minimum हो जाएगी तो यहां shortest हो जाएगी फिर कोई दिक्कत रही हमको transition का wavelength calculate करना है तो चली हम wavelength को energy से calculate करते हैं अगर energy को से wavelength को calculate करें तो E equal to SC by lambda आता है तो lambda equal to SC by क्या हो जाएगा E हो जाएगा H क्या है plan constant है value कितरी 6.626 into 10 to power minus 34 joule second है E की value क्या है 3 into 10 to power 8 meter per second है ठीक है न और यहां पर sorry C की value C velocity of light 3 into 10 to power 8 meter per second है E क्या है energy है energy की value हमने अभी calculate की है 5.45 into 10 to power minus 19 joule तो यहां से देखिए joule से joule cancel out हो जाता है second से second cancel out हो जाता है आपके पास meter बचता है अब इसके बाद value क्या आ रही तो 6.626 into 3 by 5.45 into power को देख लेते हैं 10 to power minus 34 into 10 to power 8 by 10 to power minus 19 हो जाएगा अब यह minus 19 उपर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा तो यहां पर यह value आएगे 6.626 into 3 by 5.45 into 10 to power minus 34 into यह जाएगा 10 to power 8 into 10 to power 19 अब देखि 10 to power 19 और 8 यह plus में है तो यह जाएगा 10 to power 27 यानि उपर 7 minus का बचेगा यह value 6.626 into 3 by 5.45 into 10 to power minus 7 मीटर बचेगा जब हम यह value को solve करेंगे तो solve करने पर यह value आएगी 3.647 into 10 to power minus 7 मीटर यह value जो आएगी वह 3.647 into 10 to power minus 7 मीटर आएगी बचेगा हमको answer बोल रहा है कि centimeter में देना है answer हम से कह रहा है कि centimeter में बताना है तो meter को centimeter में बदल लेंगे तो देखिए meter को centimeter में हम बदल लेंगे कैसे बटे कि हमारे पास जो है वो क्या answer आ रहा है वो 3.647 into 10 to power minus 7 मीटर आ रहा है तो हम इसको बदल लेंगे 3.647 into 10 to power minus 7 into 10 to power 2 centimeter ठीक है ना यानि कि मेरे पास जो answer आ जाएगा वो आ जाएगा 3.647 into 10 to power minus 5 मीटर ठीक है 1 centimeter equal to 100 centimeter तो इससाब से यहाँ पर हमारे पास answer 3.647 into 10 to power minus 5 मीटर आ जाए रहा है अब इस question को solve करते है question आप से कर रहा कि the mass of an electron is 9.1 into 10 to power minus 31 kg if its kinetic energy is 3 into 10 to power minus 25 joule then calculate its wavelength देखिए आपको क्या किया गया mass दिया गया electron का हम यहाँ पर given value को देख लेते हैं कि given value क्या क्या हम को दी गई है ठीके ना तो wavelength में हमको mass of electron दिया है और वो दिया है 9.1 into 10 to power minus 31 kg ठीके ना इसके साथ ही हमको kinetic energy of electron भी दिया है 3 into 10 to power minus 25 joule और हमसे wavelength यानि लेमडा की value को पूछाए यहाँ पर देखिए question में दो formula का use है और दोनो formula से आप इसको calculate कर लेंगे तो देखिए सबसे पहले kinetic energy का formula आपको याद आता है half m v square ठीके तो यहां से हमने v square calculate किया तो 2 इदर चला गया M जो है divide में आ जाएगा तो 2 Kई by iai m हो जाएगा यानि v equal to जो होगा वह हो जाएगा root 2 Kई बाइ m हम यहां पर चाहें तो हम यहां पर velocity की value को calculate कर लें और हम चाहें तो यह value हम जाकर lambda में put कर सकते हैं तो छलिए हमने यहाप पर velocity की value को calculate किया तो यह उड़ाएगा क्या root 2 into kinetic energy की value जो है वह हमको दीगी है 3 into 10 power minus 25 joule और भाई मास जो दिया है वो 9.1 into 10 power minus 31 kilogram दिया अब देखिए आपको एक बात याद आ रहे है कि 1 joule जो होता है यह equal to होता है 1 kilogram meter square per second square होता है ठीक है न तो यह meter square पर second तो यहाँ पर हमने value को put कर दिया यह हो जाएगा 6 into 10 power minus 25 into 10 power 31 यह उपर ले गए और भाई जो होगा वो 9 हो जाएगा ठीक है अब into हमने यहाँ पर unit को देखा तो unit हमारे पास हो गई जाके kilogram meter square और पर second square यह तो हो गया मेरे पास जूल का और डिवाइड में क्या है kilogram है तो यह kilogram kilogram cancel out होगे अब meter square per second square हो जो होगा वो क्या होगा meter per second हो जाएगा यह क्या होगा meter per second हो जाएगा root में है ठीक है और यह answer जो आएगा वह 812 आ जाएगा इसको जब आप solve करेंगे यहां पर put कर सकते थे कौन सी यह वाली तो यहां से एक formula generate हो सकता था h upon m आपने लिखा root 2 ke by m तो यहां से हो सकता था h upon root 2 ke m आप यहां से formula पर भी रखके जो है वो direct value को calculate कर सकते थे दोनों तरह से आप कर सकते हों तो आप देखो यहां और h की value क्या आएगी 6.626 into 10 power minus 34 joule second और इसके बाद m का value 9.1 into 10 power minus 31 kilogram into v की value अभी आपने calculate किया 812 meter per second ठीक है यह value कितना है एगा 6.626 अब आई एगा 9.1 into 812 उपर क्या बचा फिर से मैंने जूल को बदल लिए ठीक ना तो जूल ओजाएगा मेरे पास kilogram meter square per second square हो जाएगा into उपर क्या बचा second square और नीचे क्या बचा kilogram और यह meter है ठीक है नहाँ पर second से second cancel out kilogram meter square में हो जाएगा स्क्वावर से meter को cancel कर देंगे बचा क्या मीटर बचा ठीक है अब इन्टू में क्या और बचा है और बचा है 10 to power minus 34 और ये power उपर चलिए आएगी into 10 to power 31 सही है न ये value आजाएगी ठीक तो आपको समझ में आ रहा है कि ये 10 to power minus 3 बचेगा अब आप जब इसको solve करेंगे तो ये value आएगी 8.967 into 10 to power minus 7 meter ठीक है आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर आप इसको लिख सकते हैं 8.967 into 10 to power minus 10 meter ठीक है ये point इदर गया यह आप लिख सकते हैं 8.967 एंग्स्ट्रॉम तो आंसर ये भी हो सकता है ये भी option के देख के आप आंसर लिख सकते हैं 10 to power minus 10 meter जो होता है वो वन एंग्स्ट्रॉम होता है तो इस तरह से ये question solve हो जाएगा आएव इस question के solve करते हैं question आपसे कर रहा है कि what is the energy in joule required to shift the electron of a hydrogen atom from first bore orbit to fifth bore orbit आपको क्या करना है energy की value calculate करनी है यानि energy of excitation की value calculate करनी है कब जब electron जो होगा वो first bore orbit से fifth bore orbit में move कर रहा है यानि n1 की value यह है और n2 की value यह है तो इसकी wavelength क्या होगी यहां पर आपको energy की value calculate करनी है और वो भी करनी है जूल में calculation ठीक है ना और इसके बाद जब electron ground state में आया तो wavelength क्या होगी यानि दोनों का magnitude जो होगा वो स्यम होगा यहां पर energy का sign plus में और यहां energy का sign minus में हो जाएगा वस यही है energy यहां पर released होगी और यहां पर absorb होगी चलिए ठीक है तो इसने एक आपको value दे दी यानि इसने कहा hydrogen के लिए z की value जो होती है मनल यह formula पूरा जो आता है वो z square by n square आता है तो hydrogen के लिए z की value क्या हो जाएगी वन हो जाएगी तो यहां पर भी वन यहां पर भी वन तो यह value minus 2.1 in 10 पर minus 11 arg पर atom हो जाएगी ठीक है यह जो है वो arg पर atom जो है यह value आएगी तो चलिए हमें काम करते हैं कि इस data से हम उठा के इसकी पहले तो delta e की value को calculate करते है energy of excitation और वो जो value आएगी उससे lambda की value को calculate करेगी तो यहां पर delta e जो होता है वो en2 minus en1 होता है en2 minus en1 होता है तो आपके पास में en2 की value क्या 5 है तो यह निकि e5 minus e1 हो जाएगा सही है ठीक अब आप यहां पर value को put करिए तो e5 की value अगर आप यहां पर इस साब से रखेंगे तो जाएगा minus 2.18 into 10 to power minus 11 by हो जाएगा क्या 5 square ठीक है ना और यह हो जाएगा minus हो जाएगा ठीक है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा इसका मतलब जब आप इसको देखेंगे तो यह 2.18 into 10 to power minus 11 क्वामाना जाएगा और यह आपका 1 by 1 square minus 1 by 5 square हो जाएगा ठीक है ना जब आप इसको solve करेंगे तो आप देखेंगे यह value plus में हो जाएगी और यह value minus में है तो साथ से minus 1 by 1 square minus 1 by 5 square हो जाएगा तो यह value जो आएगी वह 2.18 into 10 to power minus 11 और यह जाएगा 1 upon 1 square 1 हो जाएगा और यह जाएगा 2.18 into 10 to power minus 11 अब यहां पर 25 then 25 minus 1 हो जाएगा ठीक है तो यह value आजाएगे 2.18 into 10 to power minus 11 into 24 by 25 हो जाएगा ठीक है अब जब हम इसको solve करेंगे ठीक है तो जब हम इसको solve करेंगे तो यह value जो आएगी वह आपके आएगी 2.09 into 10 to power minus 11 और जाएगी छिक तो यहां पर यह value जो आएगी वह 2.09 इंटू 10 पार माइनस 11 अर्ग आ गई बट आप से कह रहा है कि आपको जूल में चाहिए इसको आंसर जो चाहिए वो किसमें चाहिए जूल में चाहिए तो इसको जूल में चेंज कर लेते हैं तो देखो 1 अर्ग जो होता है यह equal to 10 पार मा माइनस 11 इंटू 10 पार माइनस 7 जूल यानि कि यह value आएगी आपकी यानि कि यह value आपके उड़ाएगी जाके 2.09 इंटू 10 पार माइनस 18 जूल तो यहां से आपको energy की value पता चल गई और जूल में आपको पता चल गई ठीक है अब उसके बाद कह रहा है कि भी आपको कह रहा ह of the light emitted when the electron returns to the ground state यानि इसी क्या आपको wavelength calculate करना है यानि energy का magnitude जो रहेगा वो 2.09 इंटू 10 पार माइनस 18 जूल रहेगा ठीक है तो भाई अब जड़ा energy और lambda में relation देखें तो e equal to जो होता है वो sc by lambda होता है तो हमें lambda calculate करना यानि यह sc by e हो जाएगा तो h किया है plank constant है value कितनी 6.626 इंटू 10 पार माइनस 34 जूल सेकेंड है इंटू c की value कितनी है तो यह 3 इंटू 10 पार 8 मीटर है डिवाइड किसे कर देंगे डिवाइड इसे कर देंगे यह कितनी है टू पॉइंट जिरो नाइन इंटू 10 पार माइनस 18 जूल तो जूल से यहां पर जूल कैंसल आउट हो जाएगा ठीक है ना अच्छा अब आप यहां पर देखिए कि लेमडा की value जो है वह आपको calculate करनी ह यहां पर मीटर पर सेकेंड है सेकेंड से सेकेंड कैंसल आउट हो जाएगा और मीटर आपका बच जाए तो यह value कितनी आ रही है वो जरह देख लेते हैं तो यहां पर देखिए यह उड़ाएगा 6.626 इंटू आपका 3 हो जाएगा और 2.09 ठीक है इंटू उपर में देखें आुन नाइट 22 इं इंटू 10 पाउर माइनस 10 मीटर यानि के इसको लिख सकते 951 एंग्ष्टॉम काहे लिए क्योंकि वुल एंग्स्थ्टों जो होता है ये 10 पाउर माइनस 10 मीटर होता है तो इस तरह से आपको सम्या रहा है कि आंसर जो आएगा वह आपका 951 angstrom आजाएगा आए इस question को solve करते हैं question आप से करें कि which of the following are isoelectronic species that is those having the same number of electrons देखें यहां पर इन्हों ने isoelectronic की definition भी दे दी है कि वो species जिन में की same number of electrons होते हैं they are called isoelectronic और आपको दिया है na plus k plus mg2 plus c2 plus s2 minus और ar दिया है आरगन दिया हुआ है तो देखें isoelectronic species को calculate करने का basic method यह है कि आपको सब ketomic number पता है उसके बाद में electron अगर आता है मतलब anion बनता है तो उसमें electron add कर दीजिए उतने और अगर वो cation बनता तो उससे उतने electron निकाल दीजिए फिर आप यह देखें कि किसमे same number of electron है they are called isoelectronic तो चलिए हम देख लेते हैं तो देखें यहां पर हमाई पास क्या है कि sodium sodium का atomic number आपको यादा रहा है 11 है बड़ यह na plus है तो na plus का मतलब 11 में से एक electron आपने हटा दिया यानि कि 10 electrons रीच का यह है इसके बाद आता है k plus तो k का कितरा atomic number है 19 है ठीक ना but k plus की बात कर रहे है यानि कि 19 से आपने एक electron हटा दिया तो 18 electron इसमें हो गया इसके बाद अगला आता है mg2 plus तो mg का अगर आप देखें तो 12 होता है और mg के 2 प्लस यानि कि 2 electrons यहां से हटा दिये तो यहां पर 10 electron हो गया इसका मतलब है कि sodium के साथ यह electronic हो गया इसके बाद आता है क्या CA 2 प्लस तो CA का अगर आप देखें तो atomic number 20 है और यहां पर अगर आपने देखा तो CA 2 प्लस हो गया यानि कि 20 से 2 electron गया तो 18 इसका मतलब यह जो है वह इसके potassium के साथ iso electronic हो गया उसके बाद आता है sulfur 2- तो देखिए sulfur का atomic number 16 होता है इसका मतलब है कि यह potassium और साथ में calcium का ISO electronic हो गया उसके बाद अगला आता है argon तो argon का atomic number 18 है और इसमें कोई चार्ज नहीं है तो चलिए अब ISO electronic को देख लें तो देखिए 10 electron series की अगर मैं बात करूँ 10 electron series की मैं बात करता हूं तो इसमें आपके sodium na plus और साथ में mg2 प्लस आ जाएगा इसके बाद 18 electron series की अगर मैं बात करूँ यानि कि सब में 18 electron है तो कौन को आएगा के प्लस आ जाएगा और आपका सी ए टू प्लस आ जाएगा एस टू माइनस आ जाएगा और आरगन आ जाएगा ठीक ना तो इस तरह से यह दो series यहां पर बनी है इस electronic की 10 electron में आपके 2 हैं और 18 electron में 4 हैं तो टोटल हो गए 6 ठीक है आए अब इस question को solve करते हैं question कर रहा है कि calculate the wavelength of an electron moving with velocity of 2.05 into 10.7 meter per second आपको क्या करना है और velocity की value आपको दीजिए जड़ा सोचें कि velocity of wavelength के बीच में relation क्या है तो आपको तरुन तयाद आ गया कि यहां पर lambda equal to h upon mv लगाएंगे h के है plank constant है m के है mass of electron है और v जो है velocity of electron है यह given है ठीक है तो चलिए h की value के है 6.626 into 10 to power minus 34 joule और second है और by उड़ाइगा mass of electron 9.1 into 10 to power minus 31 kg है into velocity की value की बात करें तो यह उड़ाइगा 2.05 into 10 to power 7 meter per second है ठीक है न तो यहां पर यह value हमने यहां पर रख दी ठीक है अब यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर यह उपर की ओर चला जाएगा तो पहले चले डेटा को लिख लेते हैं तो 6.626 बाइगा 9.1 into 2.05 into power लिखेंगे तो 10 to power minus 34 हो जाएगी इसको हम उपर की तरफ ले गए तो यह 10 to power 31 हो गया ठीक है ना और इसको भी उपर की तरफ अगर हम ले गए तो यह 10 to power minus 7 हो गया यह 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 लिए लिए 6.626 बाइगा 9.1 into 2.05 into power की बात अगर करें तो देखेंगे यह प्लस का 31 है माइनस का 34 है माइनस का 3 यह बचा और माइनस का 7 यह यह 10 to power minus 10 हो जाएगा चलिए अब हम यहाँ पर यूनिट की बात करते हैं तो यूनिट की अगर आप बात कर रहे हैं त वन जूल होता है यह कुल्ट होता है वन किलोग्राम मीटर स्कॉरर पर सेकेंड स्कॉरर होता है तो चलिए हम यहाँ पर इसकी वैल्यू इसको रख देते हैं यह वाला डेटा जब आप कैल्कुलेट करके लाएंगे तो इसकी वैल्यू जो आएगी वह 3.55 into 10 to power minus 11 हो जाएग ठीक है अब हम यहाँ पर इसको देखते हैं तो यह जाएगा किलोग्राम मीटर स्कॉरर पर सेकेंड स्कॉरर तो यह तो जूल हो गया है इंटू उपर क्या बचा है उपर बचा सेकेंड स्कॉरर बचा किलोग्राम इंटू मीटर बचा है तो अब किलोग्राम से किलोग्राम cancel out होगे, second square से second square और meter से इसकी power cancel out होगी यानि answer आजया 3.55 into 10 to power minus 11 meter, ठीक है न? आपको answer भी meter में चाहिए, तो इसलिए answer जो है, वो ही हो जाएगा, ठीक आए विस question तो solve करते हैं, question आप से कहे रहा है कि how many neutrons and protons are there in the following nuclei, आपको nucleus दिये हुए है, 6C 13 दिया है, 8 O 16 दिया है 12 magnesium 40 दिया है, 26 iron 56 दिया है और 38 strons of 88 दिया हुआ है तो के लिए इसमें ऐसा करते हैं, electron भी देख लेते हैं इसका atomic number भी देख लेते हैं atomic mass भी देख लेते हैं, सब देख लेते हैं को किया कर दिया हुआ है 6C 13 दिया है और उसके बाद में, 8O 16 दिया है फिर इसके बाद में 12 magnesium 24 दिया है फिर हमको 26 iron 56 दिया है, और फिर रमको 38 strons of 88 दिया है सबसे पहले flow सबसे पहले नमबर की बात करें तो say the तो यहाँapi सिक्स है और यहाँ कंद्व alg extra उसके बाद नमबर आप प्रोटोंस की अगर हम प्रोटॉन्स जो होते हैं वो इक्वल्टू होते हैं किसके अगर करें तो अगर एटम न्यूट्रल है अगर न्यूट्रल एटम है तो उसके इसमें इलेक्ट्रॉन इक्वल्टू प्रोटॉन होते हैं अगर एटम जो होता है तो उसके कोई चार्ज नहीं होता तो इलेक्ट्र उतना positive होगा ठीक, तो भाई यह सब में कोई charge नहीं है, कोई negative नहीं है, कोई positive नहीं, यानि कि जितने electron, उतने ही proton, तो यह proton 6 है, तो 6 electron 8 हो जाएगा, यहां 12 हो जाएगा, यहां 26, यह 38 हो जाएगा, अब number of neutrons की बात करें, तो यह माईनस जैड होता है नमर हम नेूट्रोंs की बात करो तो यह माईनस जाओता तो इसका कितैंच सब्सक्राइब यह जाए यहां पर AMD एकला है स है माइनस जेट कितना है 26 तो एक value 30 हो जाएगी यहां पर एक इतना है 38 सॉरी एक इतना 88 माइनस जेट कितना 38 तो एक value 50 हो जाएगी इस तरह से हम यहां पर number of neutron proton calculate करी सकते हैं और electrons भी calculate कर सकते हैं ठीक ना atomic number atomic mass भी मैंने लिख दिया है ठीक इस तरह से इस question को solve कर दे आयो इस question को solve करते हैं करा write the complete symbol for the atom with given atomic number आपको जो atomic number दिया गया है and atomic mass atomic mass दिया गया उसाब से आपको symbol बस बताना कि क्या होगा तो पहले कि अगर बात करें तो पहले में jet जो दिया है वो कितरा 17 दिया है आप सोचो कि 17 atomic number किसका है है तो आपको याद आ रहा है chlorine का तो बस symbol बना दो सेवंटीन थर्ड क्लोरीन हो गया 35 इसका atomic number atomic mass हो गया ठीक है तो सेवंटीन थर्टीफाइब सेकेंड में आपको जड़ जो दिया है वो 92 दिया है अब आप सोचो कि 4 atomic number किसका है तो पहला फर्स्ट जो हाइडोजन का सेकेंड हिलियम का है थर्ड लिथियम का और फोर बेरिलियम का है ठीक रहा तो यह क्या हो जाएगा आपको जो दी गई है वो दीगी है लेम्डा की लेम्डा की वेल्व दीए 580 नेनो मीटर और इसको आप बदल लोगे 580 इंटू 10 पार माइनस 9 मीटर में सही है न मीटर में बदल दिया अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहां पर आपको क्या करना है कैल्कुलेट क लेते हैं तो फ्रिक्वेंसी न्यू जो होता है एक वल्टू होता है सी वाई लेम्डा सी के आए विलोस्टी आफ लाइट है तो इसकी वेल्व थ्री इंटू 10 पावर 8 मीटर पर सेकेंड आई की और लेम्डा की वेल्यू 580 इंटू 10 पावर माइनस 9 मीटर आएगा मीटर मी बाई 580 इंटू हो जाएगा 10 पावर 8 इंटू 10 पावर 9 हो जाएगा सही न अब इसको अगर हम सॉल्व करें तो सॉल्व करने के बाद यह वैल्यू जो आती है वह आती है 5.17 इंटू 10 पावर 14 सेकेंड इन्वर्ष ठीक है न तो इसको एक बार आप देख लेना यह अब उसके बाद हम बात करते हैं कि इसकी वेब नंबर की तो देखें वेब नंबर अगर हम सॉल्ब करें तो वेब नंबर न्यू बार इक्वल टू होता है वन बाई लेमडा तो यह हो जाएगा वन बाई 580 इंटू 10 पार माइनस 9 मीठर extending 10 पार 9 मीठर में इनवर्स यहनी कि आप इसको लिख सकते हो 1,000 इंट 10 पार 6 यह करसकते हो 580 मीठर इंवर्स यहनी कि इसकी वेल्य ज्यों आती है है वे आती है 1.72 इंट तो आप इसको देख ले ना एक वेल्य आएगी एस तरह से इन दोनों को हम सॉल्व कर सकते हैं कोश्चन आप जगरेंगी फाइंड इनर्जी ओफ इच आफ दा फोटन विच करेस्पांड तो दे लाइट फ्रिक्वेंसी इतना एंड है वेव लेंथ इतना मतलब आपको इनर्जी केल्कुलेट करनी फ्रिक्वेंसी ओ वेवलेंड दिया हुआ है तो फॉर्मूला बेस्ट कोश्चन है आराम से लग जाएगा तो सबसे पहले आपको याद आ रहा है कि इनर्जी इकोल टू जो होता है वो फ्रिक्वेंसी के बेस पर एच नहीं हो जाता ह कितनी वेवल्य विए तो 6.6 6 10 के पौँट पार माइनस 34 सेकेंड होता है इन्टू फ्रिक्वेंसी अपको दिया हुआ किसमें हर्च में दिया वह तो 3 इन्टू टो पावर 15 सेकेंड इंवर्स दिया हुआ हboo है ठीक न तो यहां से इसको आप सॉल करेंगे तो करेंगे तो द सेकेंट इन्वर्स कैंसल आउट हो गया जूल हो गया तो फिर वन आ गया इंट पार माइनस नाइन जूल यह आजाएगा तो आप इसको दूसरी तरह से भी लिख सकते हैं यह वन पॉइंट नाइन एट सेवन एट फिसका दिया तो इन्टू पार माइनस एटीन जूल हो जाएगा तो यह भी आप लिख सकते हो नहीं तो यह आंसर हो जाएगा अब सेकेंट में आपको वेबलेंद के रिलेशन में अगर ह लिख क्या प्लांक कॉंस्टेंट है तो फ्लांक कॉंस्टिटिए वेवलेशन इंटू 10 पावर माइनस थर्ट इफूर जूल सेकेंड हो जाएगी ठीके ना एंटू सी की वेलू का है सी जो है वह वह व्लॉसिटी ऑफ लाइट ठीन फावर एट मीटर पर सेकेंड हो जाएग बस में तो यह वैलू आ जाएगी कितनी पॉइंट फाइब इंटू पार माइनस 10 मीटर हो जाएगी ठीक अब यह मीटर से मीटर कैंसल आउट हो गया सब्सक्राइब यहां पर पावर को जरा देख लेते हैं तो यह क्या जाएगा जिम्राइब थेख लेख ठीक फिर ए मैंने यहां से भाटा दिया और फिर यह तैन्ट फावर टेंट कर दिया और फिर यह 10 to power 10 फिर से मैंने हटा दिया और इसको हटा के 10 to power 18 कर दिया तो यह 10 to power 18 हो गया अब 10 to power 18 तो याण 20 to power 16 बच गया minus का ठीक ना और यहां पर आप देख लो तो ये पॉइंट हटेगा ठीक है तो पॉइंट हटा के यहाँ जीरो बढ़ा दिया मैंने और यह 56 जा कर दिया है ठीक यानि में पास क्या है कि 6.626 इंटू हो जाएगा 6 और इंटू 10 तो पार माइनस क्या हो जाएगा माइनस योगा 16 हो जाएगा सही ना अब इससे मल्टिप्लाइ कर दी तो 6 जा हो जाएगा 36 3 कह रही होगा 6 जा 12 15 हो जाएगा 36 37 हो जाएगा और 36 39 हो जाएगा तो 39.756 इंटू 10 पार माइनस 16 जूल आंसर आ जाएगा ठीक ना तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं